हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे chocolate Dora Cake. ये बहुत सॉफ्ट और टेस्टी बनता है और बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आता है। Chocolate Dora Cake बनाने के लिए हम सबसे पहले एक कप मैदा लेंगे। हाफ कप मैं इसमें पाउडर्ड शुगर डाल रही हूँ। इस cake को बनाते हुए हमें प्रपोर्शन का खास ध्यान रखना है। वन फोर्थ कप हम इसमें कोको पाउडर डालेंगे और one fourth cup milk powder लेना है। आधा चम्मच मैं इसमें कॉफ़ी पाउडर ले रही हूँ। इसे डालना कम्प्लीटली ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। आधा चम्मच हम इसमें बेकिंग सोडा लेंगे, इसी से cake में सॉफ्टनेस आएगी। फिर एक पिंच हम इसमें नमक डाल देंगे। इन सभी को अब हम मिक्स कर लेते हैं। इस मिक्सचर को फिर हम छान लेंगे। इन सभी को छानना बहुत ही ज़रूरी है, इससे बैटर में लम्स नहीं बनेंगे। अब मैं इसमें एक चम्मच शहद ले रही हूँ। एक कप दूध लेंगे, जिसे हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें ऐड करेंगे। दूध जो है वो रूम टेम्परेचर पर ही होना चाहिए। जब हम दूध को थोड़ा-थोड़ा करके इसमें ऐड करेंगे तो लम्स नहीं बनेंगे। बैटर को ज़्यादा पतला नहीं करना है। ये देखिए, इस तरह का बैटर हम तैयार कर लेंगे। इस बैटर से अब हम तुरंत ही cake बनाएंगे। इस बैटर को हमें रखना नहीं है। डोरा केक्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक नॉन स्टिक तवा लिया है। इसके ऊपर हम आधा चम्मच ऑयल का डाल लेंगे। फिर एक टिश्यू पेपर लेकर इसे इस तरह से साफ कर लेना है। इस प्रोसेस को हमें सिर्फ एक बार ही करना है। फिर इसके ऊपर हम अपने डोरा केक्स बनाते जाएंगे। फ्लेम को हम लो पर ही रखेंगे और तवा जो है वो ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। फिर हम एक करछी लेकर बैटर को इस तरह से सेंटर में डालेंगे, जिससे कि ये अपने आप साइड्स पर फैलता जाएगा। हम सभी केक्स बनाते टाइम इतनी ही क्वांटिटी बैटर की लेंगे, जिससे सभी केक्स जो हैं सेम साइज़ के बनेंगे। अब हम इसे ढककर एक दो मिनट के लिए रख देंगे। ये बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। फ्लेम को हम लो पर ही रखेंगे। एक दो मिनट बाद हम इसे चेक कर लेंगे। ये देखिए, ये पहले से काफ़ी फूल गया है। अब हम इसकी साइड भी चेंज कर लेते हैं। ये इजीली तवे से अलग हो जाता है। ये देखिए कितना ब्यूटीफुल ये बनकर तैयार हुआ है। खाने में भी ये बहुत ही यम्मी बनता है। दूसरी साइड भी एक दो मिनट में बनकर तैयार हो जाती है। इसे हम इस बार कवर भी नहीं करेंगे। एक dora cake बनकर रेडी हो गया है। इसे अब हम हटा सकते हैं। आप दूसरी साइड भी इसकी देख सकते हैं कितनी अच्छे से बनकर तैयार हुई है।
बाकी के केक्स भी हम इसी तरह से तैयार कर लेंगे। क्योंकि हमने अभी एक cake बनाया है, इसलिए हम एक दो मिनट के लिए फ्लेम को बंद कर देंगे, फिर इसके ऊपर बैटर डालेंगे, जिससे तवे का जो टेम्परेचर है वो थोड़ा कम हो जाएगा। इसे भी अब हम एक दो मिनट के लिए कवर करके रख लेंगे। एक दो मिनट के बाद हम इसकी अब साइड चेंज कर सकते हैं। इन्हें बनाना बहुत ही इजी है, बच्चे इन्हें बहुत ही खुश होकर खाते हैं। ये भी अच्छे से बन गया है, अब हम इसे हटा लेंगे। ये डोरा केक्स बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनते हैं। अब हम एक cake लेकर उसकी एक साइड पर चॉकलेट स्प्रेड लगाएंगे। आप चाहे तो न्यूटेला या फिर अपनी कोई भी फेवरेट चॉकलेट को मेल्ट करके लगा सकते हैं। इसके ऊपर अब हम दूसरा cake रख देंगे। इस तरह से हमारा एक dora cake बनकर रेडी हो गया है। इसे अब मैं बीच में से कट कर रही हूँ। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट और यम्मी dora cake बनकर रेडी हुआ है। आप भी इन्हें एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होते हैं।